Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. इस वीडियो में हम मॉडर्न हिस्ट्री के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करेंगे जो UPPCS और आने वाले किसी भी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। जितने भी मॉडर्न इंडिया में आयोग थे उसे डिस्कस करेंगे। पहले शिक्षा से संबंधित आयोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। मेरी, मुझे जुकाम है इसलिए मेरी आवाज़ सही से निकल नहीं रही, लेकिन टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है तो ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले अंग्रेजी शिक्षा का जन्म, जन्मदाता कौन है भारत में? तो मैकाले को अंग्रेजी शिक्षा का जन्मदाता कहा जाता है। इसके अलावा डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन जो थ्योरी है, अधोमुखी निषेधन, निस्यंदन का सिद्धांत, मतलब जो उच्च वर्ग है उसी को शिक्षा दी जाएगी, बाद में छन के वो निम्न वर्ग तक जाएगी। तो इस नीति को किसने सर्वप्रथम सरकारी नीति के रूप में लागू किया था? तो ये था गवर्नर जनरल कौन था? ऑकलैंड, जिसने फिल्ट्रेशन थ्योरी को लागू किया था सरकारी नीति के तौर पर। इसके अलावा पहला जो प्रमुख आयोग है वो है चार्ल्स वुड का डिस्पैच। ये चार्ल्स वुड की अध्यक्षता में आया था, इसीलिए इसका नाम है चार्ल्स वुड डिस्पैच। कौन गवर्नर जनरल था इस टाइम पर? लॉर्ड डलहौजी। अठारह सौ चौवन में ये आया था। इसे भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। ये डायरेक्टली स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन पूछे जाते हैं UPPCS में। माध्यमिक शिक्षा और उच्च शिक्षा पर इसमें बल दिया गया था। यहाँ पे प्राथमिक शिक्षा की बात नहीं है, माध्यमिक शिक्षा और उच्च शिक्षा अंग्रेजी भाषा में दी जाएगी, जबकि प्राथमिक शिक्षा जो है वो देसी भाषा में ही दी जाएगी, लेकिन ज़्यादा बल किस पे? माध्यमिक शिक्षा और उच्च शिक्षा पर। स्त्री शिक्षा की बात की गई है, इसमें अनुदान सहायता दी जाएगी विद्यालयों को। इसके अलावा लंदन यूनिवर्सिटी की तर्ज पे तीन विश्वविद्यालय खोले गए भारत में, बम्बई, कलकत्ता और मद्रास के विश्वविद्यालय कब खोले गए? अठारह सौ सत्तावन में। इसी के आधार पर, चार्ल्स वुड डिस्पैच के रिकमेंडेशन के आधार पर बम्बई, कलकत्ता और मद्रास विश्वविद्यालय अठारह सौ सत्तावन, एटीन फिफ्टी सेवन। नेक्स्ट है हंटर शिक्षा आयोग। ये इस टाइम पे गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड रिपन। ये आया था 1882-83 में, अठारह सौ बयासी तिरासी में। इसके अध्यक्ष थे डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर, इन्हीं के नाम पे इस आयोग का नाम है। इसमें जो मेनली फोकस किया गया था वो प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा से पे फोकस किया गया था। इसके अंतर्गत भी दो विश्वविद्यालय खोले गए। पहला था पंजाब विश्वविद्यालय अठारह सौ बयासी में और इलाहाबाद विश्वविद्यालय अठारह सौ सत्तासी में। इसी की रिकमेंडेशन पे, हंटर शिक्षा आयोग की रिकमेंडेशन पर आधारित था। और पहला विधि विश्वविद्यालय खोला गया था बेंगलोर में अठारह सौ सत्तासी में, हंटर शिक्षा आयोग के रिकमेंडेशन के आधार पर। अगला आयोग है यहाँ पे रैले आयोग, जो कि उन्नीस सौ दो में इसका गठन हुआ था। सर थॉमस रैले की अध्यक्षता में बना था रैले आयोग। लॉर्ड कर्जन इस टाइम पे गवर्नर जनरल था और इसमें जो फोकस किया था, गया था वो विश्वविद्यालयों के सरकारी नियंत्रण पर फोकस किया गया था। मतलब सरकार जो है, ब्रिटिश शासन, वो विश्वविद्यालयों पर नियंत्रण करने लगा था इस रैले आयोग की जो रिकमेंडेशन थी उसके आधार पर। कर्जन के टाइम पे आया था उन्नीस सौ दो में रैले आयोग। उसके बाद आता है सैडलर आयोग उन्नीस सौ सत्रह में। लॉर्ड चेम्सफोर्ड इस टाइम पे गवर्नर जनरल था और ये किसके, कौन अध्यक्ष था इस टाइम पे? तो एम सैडलर, इन्हीं के नाम पे ये आयोग का नाम पड़ा था। इसमें दो भारतीय सदस्य भी थे इस आयोग में, जिनका नाम था doctor sir, doctor sir Ashutosh Mukherjee और जियाउद्दीन अहमद। इन दोनों लोग के नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
भारतीय थे इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर है कलकत्ता विश्वविद्यालय की समस्याओं का अध्ययन, इसका मेन उद्देश्य था सैडलर आयोग का, जितने भी प्रॉब्लम्स आ रही थी कलकत्ता विश्वविद्यालय में। इसके अलावा इसी के आधार पर स्कूली शिक्षा जो है वो ट्वेल्थ तक कर दी गई इसी सैडलर आयोग के रिकमेंडेशन पे। उसके बाद प्राथमिक और उच्च शिक्षा सभी को इसमें कवर किया गया था, प्राथमिक से लेकर उच्च शिक्षा तक सारी चीज़ें सैडलर आयोग में कवर थी। नेक्स्ट है इंच कैप आयोग, यह आया था लॉर्ड रीडिंग के टाइम पे 1923 में। इसके बारे में उतना चीज़ें इंपॉर्टेंट है नहीं। उसके बाद आता है हर्टोग समिति, जो इरविन, जो लॉर्ड इरविन था, उस, वो गवर्नर जनरल था, उस टाइम पे हर्टोग समिति बनी थी उन्नीस सौ उनतीस में। इसमें जो मेनली फोकस किया गया था वो प्राथमिक शिक्षा पर फोकस किया गया था हर्टोग समिति में। उच्च शिक्षा केवल योग्य लोगों को दिए जाने की इसमें रिकमेंडेशन दी गई थी। पूछा जाता है कि किस आयोग की या फिर समिति ने कहा था कि उच्च शिक्षा केवल योग्य लोगों को दी जाए, योग्य छात्रों को, हर्टोग समिति ने। इसके अलावा इसी के रिकमेंडेशन के आधार पर 1935 में केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड का पुनर्गठन किया गया था। नेक्स्ट है वर्धा आयोग, जिसे मौलिक शिक्षा का एक योजना कहा जाता है, वर्धा योजना मौलिक शिक्षा पर आधारित थी पूरी तरह से, उन्नीस सौ सैंतीस में आई थी। और ये जो रिपोर्ट प्रस्तुत की थी वो डॉक्टर जाकिर हुसैन ने प्रस्तुत की थी। और ये किसकी रिकमेंडेशन थी, तो इसको वर्धा योजना जो है पूरी तरह से गांधी जी की योजना थी। हरिजन लेख में उन्होंने एक योजना दी थी और कहा था कि गति मतलब प्रैक्टिकल नॉलेज दी जाए लोगों को जिससे उनको रोजगार प्राप्त हो। तो इस तरह की योजना को प्रस्तुत किसने किया, डॉक्टर जाकिर हुसैन ने। ये योजना किसकी थी, गांधी जी की। और इसमें गतिविधियों के माध्यम से शिक्षा देने की बात की गई, मातृभाषा में शिक्षा देने की बात की गई, छः से चौदह साल के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा की बात की गई थी वर्धा योजना में, जो कि उन्नीस सौ सैंतीस में आई थी। नेक्स्ट है सार्जेंट योजना 1944 में आई थी, जॉन सार्जेंट की अध्यक्षता में। इस टाइम पे गवर्नर थे लॉर्ड वेवेल। छः से ग्यारह वर्ष के लिए निःशुल्क शिक्षा की इसमें बात की गई। इससे पहले जो वर्धा योजना आई थी इसमें कहा था छः से चौदह वर्ष के निःशुल्क शिक्षा हो, लेकिन ये जो सार्जेंट आयोग बना 1944 में, इसमें केवल छः से ग्यारह वर्ष की बात की गई, निःशुल्क शिक्षा और अनिवार्य शिक्षा। साथ ही साथ सार्जेंट आयोग के रिकमेंडेशन पर उच्चतर माध्यमिक विश्वविद्यालय में व्यवसायिक शिक्षा आधारित व्यवसाय आधारित शिक्षा की बात की गई थी सार्जेंट आयोग में। मतलब इसमें व्यवसाय ये, ये एक बात मान ली गई थी वर्धा योजना की, जो गतिविधियों के आधार पर शिक्षा ये दी जाने लगी किसमें, उच्चतर माध्यमिक स्तर पर सार्जेंट आयोग की वजह से। नेक्स्ट है रेलवे से संबंधित दो आयोग इंपॉर्टेंट है, थॉमस रॉबर्टसन आयोग जो कि 1902 में बना था, थॉमस रॉबर्टसन आयोग 1902 में, गवर्नर कौन था, लॉर्ड कर्जन। उसके बाद एकवर्थ आयोग बना था 1919 में, इस टाइम पे गवर्नर था लॉर्ड चेम्सफोर्ड। ये दोनों आयोग इंपॉर्टेंट है रेलवे से संबंधित। इसके बाद आता है अकाल से संबंधित जितने भी आयोग बने थे, पहला था कैंपबेल आयोग, ये अठारह में बना था, इस टाइम पे गवर्नर था सर जॉन लॉरेंस। उसके बाद स्ट्रेची आयोग बना था 1880 में। सब अरेंज करने को भी आता है, जितनी चीज़ें हमने पढ़ी सब अरेंज में अरेंज करने को भी आता है और डायरेक्टली इसका ईयर भी पूछा जाता है, गवर्नर जनरल भी पूछे जाते हैं। स्ट्रेची आयोग 1880 में बना था, लॉर्ड रिटन इस टाइम पे गवर्नर था। लॉयल आयोग आयोग बना था अठारह सौ छियानबे में, सब अकाल से संबंधित है और इस टाइम पे गवर्नर जनरल था लॉर्ड एल्गिन द्वितीय। मैकडोनल्ड आयोग 1900 में बना था और इस टाइम पे गवर्नर था लॉर्ड कर्जन। वुडहेड आयोग उन्नीस सौ तैंतालीस में 1943 में बना था, इस टाइम पे गवर्नर था लॉर्ड वेवेल। नेक्स्ट है कुछ अन्य आयोग है, फ्रेजर आयोग जैसे 1902 में बना था, पुलिस सुधार से संबंधित था, लॉर्ड कर्जन की उस टाइम पे गवर्नर था फ्रेजर आयोग में।
उसके बाद फिर हंटर आयोग बना था पंजाब अशांति को, वो जलियांवाला बाग जो हुआ था उसमें अंग्रेजों की तरफ से जो आयोग बना था वो था हंटर आयोग, 1919 में बना था और इस टाइम पे गवर्नर कौन था? चेम्सफोर्ड। बटलर आयोग 1927 में बना था, इस टाइम पे गवर्नर था लॉर्ड इरविन। भारतीय रियासतों के संबंध में ये आयोग था, भारतीय रियासतों से ब्रिटिश जो शासन है उसका संबंध स्थापित करने के लिए बटलर आयोग की स्थापना की गई थी 1927 में। नेक्स्ट है व्हिटले आयोग उन्नीस सौ उनतीस में बना था, ये किससे संबंधित था? श्रम से, व्हिटले आयोग, और इस टाइम पे गवर्नर कौन था? लॉर्ड इरविन। फिर आया था सप्रू आयोग 1935 में बना था और ये संबंधित था बेरोजगारी से और इस टाइम पे गवर्नर था लॉर्ड विलिंगटन। सप्रू आयोग 1935 बेरोजगारी से संबंधित और गवर्नर लॉर्ड विलिंगटन। व्हिटले आयोग श्रम से संबंधित उन्नीस सौ उनतीस लॉर्ड इरविन। फिर है हैमंड आयोग 1935 में बना था और इसमें जो बात की गई थी श्रमिक प्रतिनिधियों को संघीय सभा में लाने हेतु इसमें काम किया गया था। हैमंड आयोग में 1935 में बना था, गवर्नर था लॉर्ड विलिंगटन। इसके बाद कांग्रेस की स्थापना से पहले कुछ चीज़ें बनी थी, जैसे कुछ संस्थाएं बनी थी। बंग भाषा प्रकाशक सभा 1836 में बनी थी कलकत्ता में। इसमें जो स्थापक थे वो कौन-कौन थे? राजा राम मोहन राय और उनके अनुयायी। राजा राम मोहन राय इंपॉर्टेंट है। बंग भाषा प्रकाशक सभा 1836 कलकत्ता, जहाँ पे नहीं लिखा होगा उसको कलकत्ता ही समझिएगा, बाकी जितने स्थान है वो मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं। लैंड होल्डर सोसाइटी ये 1838 में बनी थी, लैंड होल्डर सोसाइटी दो साल बाद 1836 के दो साल बाद 1838 में बनी थी। संस्थापक कौन थे? द्वारकानाथ टैगोर, और इसमें राधाकांत देव भी थे, प्रसन्न कुमार थे, प्रसन्न कुमार ठाकुर, द्वारकानाथ टैगोर और राधाकांत देव, लैंड होल्डर सोसाइटी 1838। फिर है ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी अठारह सौ उनतालीस, इसकी स्थापना की थी विलियम एडन ने, लंदन में इसकी स्थापना की गई थी ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी अठारह सौ उनतालीस, विलियम एडन लंदन ने, लंदन में। बंगाल ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन, इसकी स्थापना की गई थी 1843 में, 1843 में। इसके संस्थापक थे द्वारकानाथ टैगोर और जॉर्ज थॉमसन। द्वारकानाथ टैगोर और George Thomson 1843, Bengal British India association. फिर है बंगाल इंडियन एसोसिएशन, यहाँ पे ब्रिटिश शब्द हटा लिया गया है, बंगाल इंडियन एसोसिएशन अठारह सौ इक्यानवे, और इसमें जो संस्थापक थे राधाकांत देव और द्वारकानाथ टैगोर, राधाकांत देव और द्वारकानाथ टैगोर। फिर मद्रास नेटिव एसोसिएशन ये अठारह सौ बावन में बना था और इसके जो संस्थापक थे वो गजलू लक्ष्मी नरसू चेट्टी या फिर जी एल चेट्टी भी लिखा मिल सकता है। ये मद्रास में इसकी स्थापना हुई थी मद्रास नेटिव एसोसिएशन की अठारह सौ बावन में। नेक्स्ट है बम्बई एसोसिएशन अठारह सौ बावन में बना था और इसकी संस्थापक थे दादा भाई नौरोजी, बम्बई में ही इसकी स्थापना की थी बम्बई एसोसिएशन के अठारह सौ बावन में। इसके अलावा लंदन इंडिया सोसाइटी की स्थापना भी दादा भाई नौरोजी ने की, ने की थी अठारह सौ पैंसठ में। ईस्ट इंडिया सोसाइटी की स्थापना अठारह सौ छाछठ में की थी दादा भाई नौरोजी ने ही। तो तीन चीज़ की स्थापना की थी कांग्रेस के पहले दादा भाई नौरोजी ने, एक बम्बई एसोसिएशन अठारह सौ बावन में बम्बई में, इसके अलावा ये दोनों लंदन के हैं, लंदन इंडियन सोसाइटी अठारह सौ पैंसठ, उसके बाद ईस्ट इंडिया एसोसिएशन अठारह सौ छाछठ, ये दोनों लंदन में।
नेक्स्ट है पूना सार्वजनिक सभा अठारह सौ छाछठ, कहीं कहीं 1870 भी लिखा मिलेगा पूना सार्वजनिक सभा। इसके संस्थापक थे एम जी रानाडे और गणेश वासुदेव जोशी। अगर मेरी आवाज़ आपको फास्ट लगे, बहुत तेज़ तेज़ बोल रही हूँ, तो जहाँ से स्पीड बढ़ाई जाती है वहाँ से स्पीड कम भी हो जाती है, वहाँ से आप देख ली, कम करके देख लीजिएगा। इंडियन लीग 1875 में इसकी स्थापना हुई थी और इसके संस्थापक थे शिशिर कुमार घोष। ये पूरा पीडीएफ आपको UPPCS और लेखपाल की टेस्ट सीरीज के साथ ही जितने भी पीडीएफ है सब और सारी टेस्ट आपको मिल जाएंगे। टेस्ट ज्वाइन करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। फिर कलकत्ता स्टूडेंट एसोसिएशन 1875 में इसकी स्थापना हुई थी, इसके संस्थापक थे आनंद मोहन बोस। इंडियन एसोसिएशन इसकी स्थापना हुई थी 1876 में और इसके संस्थापक थे सुरेंद्रनाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस। कलकत्ता स्टूडेंट वाला 1875 आनंद मोहन बोस ने स्थापना स्थापना की थी। इंडियन लीग 1875 शिशिर कुमार घोष ने स्थापना की थी। फिर छिहत्तर में इंडियन एसोसिएशन की स्थापना सुरेंद्रनाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस ने मिलकर की थी। नेक्स्ट है यहाँ पे ये वाला हटा दीजिएगा, इसका आगे आगे लिखा हुआ है। मद्रास महाजन सभा की स्थापना अठारह सौ चौरासी में की गई थी। किसने किसने की थी? एम बी राघवाचारी, सुब्रमण्यम अरे अय्यर और आनंद चार्लू। इसकी स्थापना हुई थी मद्रास में। राघवाचारी, सुब्रमण्यम अय्यर और आनंद चार्लू। इसमें बहुत बार पूछा जाता है कि कौन इसमें शामिल नहीं थे, तो यही तीनों लोग इसमें शामिल थे संस्थापक के रूप में। अठारह अठारह सौ चौरासी में स्थापना हुई थी मद्रास महाजन सभा की। बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना अठारह सौ पचासी में हुई थी। इसमें कौन कौन संबंधित है इससे? फिरोज शाह मेहता, बदरुद्दीन तैयब जी और के टी तेलंग। इन तीनों लोग को बम्बई त्रिमूर्ति के नाम से भी जाना जाता है। फिरोज शाह मेहता, बदरुद्दीन तैयब जी, के टी तेलंग। और किस चीज़ की स्थापना की थी इन्होंने? बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन अठारह सौ पचासी। फिर आता है नेशनल इंडिया एसोसिएशन 1870 में इसकी स्थापना हुई नेशनल इंडिया एसोसिएशन की, और इसके संस्थापक थी कौन? मैरी कारपेंटर, जो कि लंदन में इसकी स्थापना की गई नेशनल इंडिया एसोसिएशन की 1870 मैरी कारपेंटर। नेक्स्ट है कांग्रेस की स्थापना 1885 में हुई ए ओ ह्यूम के द्वारा। पहला अधिवेशन 28 दिसंबर 1885 में हुआ। कहाँ पे हुआ था? बम्बई में गोकुलदास तेजपाल संस्कृत विश्वविद्यालय में। पहले अध्यक्ष डब्ल्यू सी व्यंकटेश चंद्र बनर्जी थे। उसके बाद द्वितीय जो अधिवेशन हुआ कलकत्ता में हुआ अठारह सौ छियासी में, इसके अध्यक्ष थे दादा भाई नौरोजी। तीसरा अधिवेशन अठारह सौ सतासी में मद्रास में हुआ, इसके अध्यक्ष थे बदरुद्दीन तैयब जी और पहले मुस्लिम अध्यक्ष अगर कांग्रेस की पूछा जाए तो बदरुद्दीन तैयब जी। चौथा अधिवेशन अठारह सौ अट्ठासी में हुआ इलाहाबाद में, इसके अध्यक्ष थे जॉर्ज यूल और पहले ही अंग्रेज थे जो अध्यक्ष बने चौथे अधिवेशन में, इलाहाबाद अधिवेशन में। नेक्स्ट है कांग्रेस को डफरिन के दिमागी उपज किसने बताया था? तो लाल, लाला लाजपत राय ने इसे डफरिन के दिमागी उपज बताया था, क्योंकि जब कांग्रेस की स्थापना हुई थी उस टाइम गवर्नर कौन था? लॉर्ड डफरिन। और ये किस में कहा था, किस लेख में अपने? तो यंग इंडिया का इनका एक लेख था जो कि 1916 में प्रकाशित हुआ था, उसी में ये बात कही थी उन्होंने। फिर आता है कांग्रेस के लोग पदों के पदों के भूखे ही किसने कहा था? तो ये बंकिम चंद्र चटर्जी ने कहा था।
फिर यदि हम वर्ष में एक बार मेढक की तरह टर्राए तो हमें कुछ नहीं मिलेगा, ये किसका कथन है? बाल गंगाधर तिलक का। ये कई बार ये चीज़ें पूछी जाती हैं डायरेक्टली। तीन दिनों का तमाशा किसने कहा था? ये कांग्रेस का जो अधिवेशन होता था उसे अश्विनी कुमार दत्त ने। याचना संस्था की का नाम किसने दिया था कांग्रेस को? बिपिन चंद्र पाल ने। जितने भी गर्मपंथी थे वो सब कांग्रेस से नफरत करते थे। नेक्स्ट है नरमपंथी और गर्मपंथी कौन कौन थे मेनली? तो नरमपंथी थे दादा भाई नौरोजी, सुरेंद्र नाथ बनर्जी, गोपाल कृष्ण गोखले, फिरोज शाह मेहता, मदन मोहन मालवीय और दिनशा वाचा। ये जो मेन नाम है जो नरमपंथियों वाले में शामिल है। फिर गर्मपंथी में बाल बाल पाल जो कहा जाता है, बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पाल, लाला लाजपत राय। इसके अलावा अरविंद घोष भी कुछ टाइम तक गर्मपंथी उसमें शामिल थे, बाद में उन्होंने संन्यास ले लिया था। नेक्स्ट है भारतीय सुधार समिति की स्थापना अठारह सौ सत्तासी में किसने की थी? दादा भाई नौरोजी ने। इंपॉर्टेंट है, भारतीय सुधार समिति अठारह सौ सत्तासी, Dada Bhai Naoroji. British committee of India की स्थापना अठारह सौ अट्ठासी में विलियम डिग्बी ने की थी लंदन में। तो ये सभी चीज़ें इंपॉर्टेंट थी। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much watching Breaktime Classes.